नहीं नहीं, ते तो सीधो छापो सो ही मार दियो। मोदी जी ने पहले ही ऐलान कर दिया था कि प्लास्टिक विकल्प नहीं है, मतलब प्लास्टिक बेचना और अफीम बेचना बराबर काम कर दिया है गवर्नमेंट ने।
बिल्कुल।
ये खुशबू जी बनता है पीपी दाने का, कोई इसके अंदर मिलावट नहीं है। One colour, single colour, double colour, three colour, सारे कलर के हम काम करते हैं। अब इसमें मैं आपको डाल के दिखा सकता हूँ, एक के जी वाली में आप डेढ़ के जी डाल लो, फटेगी नहीं। अगर कोई भाई इस टाइम बेरोजगार बैठा है, मैं दावा करता हूं उसको पच्चीस से तीस हजार रुपए का रोजगार देने का।
राम राम जी, मैं खुशबू jhalko jhunjhunu पर थारो बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं पहुंच गई हूँ झुंझुनू शहर के अंदर ही और मैं रिको के अंदर पहुंची हूँ। और मैं बताना चाहूँ कि सरकार की तरफ में भी आप बताऊँ तो प्लास्टिक हवा बिल्कुल बैन है, बा कर दी गई है। और इसके साथ साथ में ही बहुत अच्छी बात है कि भाई सरकारी के ऊपर ध्यान दिया है और पॉलीथीन बैन है बा करी है और plastic ban हुई है तो कठे ना कठे लोग ही भाई चाहे कपड़ा की दुकान हो, चाहे जूस की हो, चाहे परचून की हो, किराना की हो, क्या की भी दुकान हो, भी के बस सब लोग यहाँ सोचे लगा कि भाई प्लास्टिक पॉलीथीन बंद होगी तो आपा क्या के अंदर अपनो सामान है वो डाल के देवांगा। तो मैं आज रिको के अंदर ही पहुंच गई हूँ और मैंने अड़िया के बारे में पतो लग है कि जब कैरी बैग ही वह बनाया जाए। अभी जाए कि मैं बताऊँ तो भाई फैक्ट्री है भी के अंदर आप जान लाग रहे हैं जठे कैरी बैग है वह बन रहे हैं। पहले तो आप ऑफिस में चाल से जो अड़िया का ओनर ही बाऊँ आप बातचीत है बा करांगा कि भाई पॉलीथीन बंद हुई है तो बी के ऊपर जाए कि ये कैरी बैग भी पर काम कर रहे हैं। तो पहले तो हम बातचीत कर, कर लेते हैं और थारे लिए ये वीडियो बना रही हूँ कि भाई जो लोग आ, सोच रहे हैं भाई कैसे कि आप अपनो सामान बेचांगा, जो सोच विचार कर रहे हैं तो मन सोचने कि बिल्कुल भी ज़रूरत को नहीं है, कैरी बैग है बस थाने झुंझुनू के झुंझुनू के अंदर ही मिल जाएगा। अभी मैं ऑफिस के अंदर आ गई हूँ। सर भी सोच रहे हैं कि भाई आज jhalko jhunjhunu वाला ठीक है आगा, पर जो भी है अभी मैं बताऊँ तो थारे लिए आई हूँ और भाई जो परेशान हो रहे हैं बाकी परेशानी दूर करने खातिर। राम राम जी।
राम राम जी, राम राम जी, राम राम।
सर पहले तो थोड़ा अपने बारे में बता दो, थारो नाम पतो बता दो।
मेरो नाम अनिल स्वामी है, ADM ENTERPRISES मेरी फर्म को नाम है और एड्रेस आप लोगों ने यो दिखतो ही होगो, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
पर ते अचानक ही कहीं आ गया।
अचानक ही आज यहाँ सोचा कि भाई थारी फैक्ट्री है भी के अंदर चाल से, क्योंकि काफ़ी लोग मैं खुद भी यह चीज़ आज जो समस्या आ रही है सामने या मैं खुद भी झेल रही हूँ कि भाई कोई भी आप किराना की दुकान पर सामान ले रहे हैं या कोई कपड़ा ले रहे हैं, कुछ भी ले रहे हैं तो बठे प्लास्टिक तो बैन है, कैरी बैग की जरूरत पड़ा है, बैग नहीं लेके जावा घर जना मैं बोली कि भाई क्या मैं डाल के देवा, तो यह सबका प्रॉब्लम आ रही है। तो सोचा आज सीधा सीधा फैक्ट्री में चलाऊं, सीधा ही थारा डायरेक्टली बात कर ले।
नहीं नहीं, ते तो सीधो छापो सो ही मार दियो, ते लोग आया हो, सारी चीज़ बतावांगा ताने। चलो मैं ताने अंदर लेके चलूं, सारी चीज़ दिखाऊं तने मैं, आ जाओ।
सर आप यहाँ बात कर लें तो, तो सीधा ऑफिस में माने फैक्ट्री में लेके आगा कि सीधा सर सोचे भाई फैक्ट्री में सारो प्रोसीजर है समझा देगा। यो जो थे plastic ban हुई अभी के बाद में यो काम है वो कर रहे हो तो एक बारे में शुरुआत तो बता दो थे।
प्लास्टिक तो बैन कई साल हो गए, मोदी जी ने पहले ही ऐलान कर दिया था कि प्लास्टिक विकल्प नहीं है, प्लास्टिक से जलवायु को, एनवायरनमेंट को बहुत बड़ा खतरा है। और जब ये स्टेटमेंट आया था सेंट्रल गवर्नमेंट का, उस टाइम हमने काम शुरू किया था, लेकिन मार्केट में प्लास्टिक ख़त्म नहीं हुआ, ये भी सच्चाई है।
बिल्कुल।
अब धरातल पे जी कहें किसकी लापरवाही है ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन ना ही तो मार्केट में लोग माने, अधिकारियों से भी धरपकड़ नहीं हुई, काम बना नहीं। लेकिन इस बार जो 1 जुलाई से पूर्ण रूप से प्रतिबंधित किया है, तो पिछले काफ़ी दिनों से ऑल ओवर इंडिया से जो हमारे भी लिंकअप हैं, जो लोग ये काम कर रहे हैं, यही आ रहा है कि जी इस बार जो प्लास्टिक की पॉलीथीन बनाने वाली फैक्ट्रियां थी वो बंद कर दी हैं, उनके कनेक्शन कार्ड, मतलब प्लास्टिक बेचना और अफीम बेचना बराबर काम कर दिया है गवर्नमेंट ने।
बिल्कुल बिल्कुल।
और इस चीज़ का मैं श्रेय भी देना चाहूँगा, क्योंकि आगे भविष्य को अगर बचाना है, हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहे हम, विश्व स्तर की बात कर रहे हैं, विश्व के अगर भविष्य को बचाना है तो प्लास्टिक को ख़त्म करना ही होगा, कोई विकल्प हम लोगों के पास नहीं है। पहले सेंट्रल गवर्नमेंट का ऐलान आया कि जी अपने को इसका विकल्प देखना है, तो इसका विकल्प हम लेके आए थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
मैंने इस पे रिसर्च किया, काम किया, थोड़ा देखा कि भी क्या वि-, विकल्प है। मार्केट फील्ड में गए, हम भी दिल्ली हरियाणा खूब घूमे, तब हमें पता लगा कि ये नॉन वोवन फैब्रिक है, ये प्लास्टिक का विकल्प है। ये खुशबू जी बनता है पीपी दाने का, और ये कपड़ा ज़मीन में, पानी में, हवा से संपर्क में आने में एक निश्चित अवधि के बाद ये ख़त्म हो जाता है। ये लॉन्ग लाइफ नहीं है इस कपड़े की। इस कपड़े की इतनी लाइफ है कि जो दुकान वाले, शॉप वाले, शोरूम वाले जो हैं, जिनको पैकिंग का सामान डाल के देना है, वो अपना सामान डाल के दे सकते हैं, कस्टमर अपने घर तक ले जा सकता है। कुछ दिन ये रहेगा, फिर ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक धीरे धीरे ये बायोडिग्रेड होने लग जाएगा। ये नॉन वोवन फैब्रिक के नाम से जाना जाता है, नॉन वोवन फैब्रिक। आओ मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ इसको, कपड़े को।
अच्छा।
रोल आते हैं हमारे पास। आपने एक सवाल और किया कपड़े की क्वालिटी के बारे में, मैं आपके दर्शकों को एक चीज़ और बता दूं, 60 जीएसएम से नीचे ये कपड़ा भी बैन है। और बहुत से लोग, मैं उनको भी सचेत करना चाहता हूं, या तो भैया हम शिकायत करेंगे, क्योंकि जो गवर्नमेंट ने बैन कर दिया आप उसके पीछे क्यों पड़े हो, क्यों मार्केट में कंपटीशन आप लोग फैला रहे हो। वो क्या करते हैं जी, 40 जीएसएम 50 जीएसएम का कपड़ा यूज करते हैं। और गवर्नमेंट ने, आप चाहे सर्टिफिकेट देख लेना मेरे से, मैं दिखा दूंगा, 60 जीएसएम से नीचे बैन है। आज मैं जो कपड़ा यूज कर रहा हूँ मेरे पूरे प्लांट के अंदर, मैं देखो खुशबू जी झूठ नहीं बोलूंगा, सिंगल थैली के तो कहूंगा नहीं, क्या पता लड़के बाजार से कोई सामान लेके आए तो वो लो जीएसएम की आ जाए, वरना मेरा एक सिंगल रोल 60 जीएसएम से नीचे नहीं है। हम फ्रेश का मंगवाते हैं, कोई इसके अंदर मिलावट नहीं है। कोई भी दर्शक अगर आपके आके देखना चाहे, विजिट करना चाहे, मोस्ट वेलकम है जी। चाय पानी पियो, आप ही के लोग हैं। और
तो पहले यो थे रोल है वो इजा लगा दो हो।
ये हमारी मशीन है, main machine, D cut machine है। ये रोल इसके अंदर लग जाएगा और ये एक इसकी प्रक्रिया है, टेक्निकल चीजें हैं जो मोटा मोटी मैं सारी तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन मोटा मोटी आपको बता सकता हूं। कुछ टेक्निकल प्रक्रिया से ये रोल गुजरेगा। यहाँ इसका सीलिंग का काम हो जाएगा।
पहले पहले जाइयो मतलब कपड़ो डबल हुआ गो थोड़ो सो इतो
हाँ जी, ये डबल उतना ही होगा, ये तीन इंच की फोल्डिंग लगती है ऊपर जहां से हम इसको पकड़ते हैं। पर ये फोल्ड होके आ गया, साइड की सीलिंग हो गई, ये आ गया। यहां हम पहुंच गए फोल्डर के ऊपर। अब ये सिंगल लेयर अभी तक हमारे पास कपड़े की, ये सिंगल लेयर इस फोल्डर के द्वारा डबल लेयर में तब्दील हो जाएगी। आप यहाँ, हाँ, ऐसा थोड़ी सी आगे आते ही या डबल लेयर में तब्दील हो जाए।
डबल लेयर में खड़े आगा होगी।
अब यहां से जो वहां से निकल के आ रहा है कपड़ा, ये डबल लेयर में आ रहा है। यहां हमें दिखाई दे रहा है ये कपड़ा हमें डबल लेयर में मिल रहा है, ठीक है।
बिल्कुल
ये कपड़ा हमें यहाँ पे डबल लेयर में आ गया, एक लेयर ये, एक लेयर ये।
बिल्कुल बिल्कुल।
यहाँ पे हमारा जो पक
और अठे आ कि मेरे शाबो बिल्कुल ये तरीका डबल लेयर हो जाए है कि भाई कठिन भी जाए, एक प्रेस करया कराना भी तरीका यो कपड़ा के एक प्रेस हो जाए कि भाई कठिन भी हो, उन्ना बुनना लूज ना और घुमा फिरा नहीं, मतलब
लूज नहीं रहेंगे, ये कपड़े को टाइट करने के लिए डांसिंग है।
एक फिनिशिंग भी तो होनी।
हाँ, ये कपड़े को लूज नहीं रहने देता, उसकी लेयर को बराबर पकड़ के रखता है। इसका ये रोल हो गया। यहाँ जो हम दो उंगली चार उंगली डाल के उस थैली को हम पकड़ते हैं, कपड़े के थैली को, वो कट यहाँ लगता है।
बिल्कुल
जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे, ये कट लग के आगे आ गया।
ये मशीनों कट लग जा रही है, को कट लग गया।
हाँ, इससे कट लग गया और यहाँ कट लग के आ गया। अब ये जो है ये सीलर है, इसकी सिलाई करती ये हिस्सा सिलाई करने के बाद में ये देखो, इस सीलर ने ये जो सिलाई की है, ये सिलाई है यहाँ पे आपको शो हो रही होगी, ये जो सिलाई है ये सिलाई है।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और ये है कटिंग, यहाँ पे कटर लगा हुआ है, इसके अंदर ब्लेड्स हैं जो इसकी कटिंग करके एक प्रॉपर पीस को हमें बाहर दे देती
जैसे कि थे एक रोल देखे हो और वो रोल अंदर आता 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 और एक मशीन में आकी भी के बाद में वो कपड़ा को कैरी बैग है वो बन गो है ताकि आपा प्लास्टिक को बच सका। एक अंदर आपा नान कोई भी सामान डालना है, कोई भी एक्स वाई जेड सामान, कपड़ो है, लत्तो है, कुछ भी वो इम डाल के आप आराम कैरी करके लेके चल सका। काफ़ी सारा बैग ही बैग बनाए जाए हैं। काफ़ी लोग आपा देखा तो अपना दुकान को नाम लिखवाना चाहूँ, मैं खुशबू, मैं मेरी कोई शॉप है तो मैं खुशबू का आगे कुछ कुछ यहाँ लिखाना चाहूँ एड्रेस पतो, तो मैं बा मशीन भी थारकन है कि?
है। ये जो बनाने वाली थैली मैंने आपको बता दी, ये हमारी है प्रिंट करने वाली, ये प्रिंट करने के लिए अगर कोई दुकान वाला, शॉप वाला, शोरूम वाला हमसे प्रिंट भी करवाते हैं और करवाना भी चाहे, उसको नई सोर्स मिल रहा है, आए हमारे पास, हम करेंगे प्रिंट।
अच्छा, यह प्रिंट करने वाली है। बिल्कुल।
इस प्रिंटिंग मशीन में one colour, single colour, double colour, three colour, सारे कलर के हम काम करते हैं।
अच्छा।
जैसे मैंने आपको वहां पे व्हाइट दिखाई थी, और प्रिंट होने के बाद में ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किसी पार्टी का प्रोसेस चल रहा है, ये प्रिंट हो गया है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। कोई भी बैग पर आपकी दुकान को, अपनी शॉप को नाम, एड्रेस, पतो, कौन सा कौन सा सामान है वह वह बेच रहे हैं, वो सारो एक ऊपर लिखी प्रिंट होकी आ जाएगो। और जो सर अलग अलग भाई हर इंसान की <laughs> चॉइस अलग अलग, लाल करवानो है, पीलो करवानो है, हरियो कलर करवानो है, बस सारा कलर हो जाए।
बिल्कुल बिल्कुल, सभी कलर जी मेरे यहाँ पास 25 से 30 कलर पड़े हैं।
हम्म,
जो मैन मोटा मोटी रेड कलर है, ब्लैक है, येलो है, ऑरेंज है, ग्रीन है, ठीक है, जो भी अगले को ब्लू है, शान है, मजंटा है, अगले को जो कलर करवाना है वो कलर हमारे सारे पास आपको वहाँ पे दिखाई भी दे रहे होंगे, उन डब्बों के अंदर कलर ही फिलअप है।
ब्लू है, बिल्कुल बिल्कुल
तो सारे अलग अलग कलर का अलग अलग डिमांड भी होती है। ये तो नहीं है कि सारे के सारे रेड में करवाते हैं, ग्रीन में करवाते हैं, ब्लू में करवाते हैं।
जी।
तो जैसी डिमांड होती है पार्टी के वैसे कलर में हम प्रिंट कर देते हैं। सबसे पहले पार्टी का एक फर्मा बनता है हमारे पास में, वो फर्मा बन के आता है, उस फर्मे को हम मशीन में लगाते हैं और जो पार्टी कहती है वो कलर हम मशीन में डालते हैं, फिर उसका काम करके देते हैं।
ये मशीन की मैं जहाँ बात करूँ तो भाई कलर पेंट जो भी अपना एड्रेस पर तो लिखवाना चाहो तो ये मशीन के द्वारा साथ साथ में ही कैरी बैग के साथ साथ में यो जो एड्रेस पतो भी पूरो जा लिख की दी ही। और तीन प्रकार का जा कैरी बैग ही वह बनाया जाए। एक प्रकार को मैं थाने दिखाई हूँ जो एक बार मैं दोबारा थाने दिखाना चाहूँगी कि एक तो यो कैरी कैरी बैग है और एक साथ साथ में ही एक दूसरो कैरी बैग मैं थाने दिखाऊँगी कि काफ़ी लोग ही वह इम कंफर्ट को नहीं रहे ही, तो इम कंफर्ट नहीं रहे ही तो वह दूसरो कैरी बैग ही वह वो बनवावी ही। दूसरो कैरी बैग कौन सा बनवावी ही, जैसे कि ये भैया भी सिलन लाग रही, यो कैरी बैग हुआ है कि मान लो कि नीचे बैग होगो और भी ऊपर ये डश ही डसा हैंडल बोल दो चाहे डस बोल दो कुछ भी बोल दो आप अपने मतलब अपना पकड़नो है, पकड़वा के लिए एक साधन है वो अच्छी तरीके मिल जाए। एक तीसरे प्रकार को और दिखाना चाहूंगी कि भाई एक अंदर आप के डाल सका, मेरे हिसाब जड़े तक मेरो अनुमान लगे मेरो दिमाग में लगाए हूँ अपना नजर वालों की चीनी लानी है, शक्कर लानी है, कोई भी यहाँ कोई सामान लेके आना है किराना की दुकान पर हूँ तो आप आराम भी सामान आप डलवा की अगलो अपना आप कैरी बैग है वो देगो, अपना बैग ले जाने की भी ज़्यादा दिक्कत है वह कोनी करनी पड़ेगी। और सामान डलवा के और वापस सीधो यहाँ पकड़ के लेके आ जाओ और साथ साथ में गांठ है बाबी जा लग जाएगी, मतलब लोक है वो भी हो जाएगा। और एक साथ साथ में ही मैं बताना चाहूँ कि जितना भी लोग झुंझुनू, सीकर, राजस्थान कठिया का लोग भी देख रहे हैं तो मैं अड्डा को एड्रेस पता है वो मैं ज़रूर डालूंगी, नंबर भी अठिया का मैं डालूंगी ताकि थे सीधा कांटेक्ट करके अठे आश को हो और कैरी बैग ही थे रामू लेस को। और अपन जब बात कर लें तो भाई थे रोल वगैरह कपड़ों कौन सो लेके आओ वो भी थे बता दियो, प्रिंटिंग के बारे में भी थे बताइयो। तीन प्रकार का थारकन बैग हुई ही। एक साथ साथ में ही लोग एक मैं खुद के बारे में बताना चाहूँगी कि किलो की कोई भी जहाँ कैरी बैग हुआ तो भी किलो किलो की हुआ भी कमान आधी किलो डाला ना जठे नहीं वो पड़ जाए नीचे, क्योंकि यो भी लोगों के सामने प्लास्टिक हुआ बा कभी टूटे को नहीं, मतलब खिंचती रहेगी।
खींचती रहेगी। ये जो लो जीएसएम का कपड़ा यूज करते हैं, एक किलो की थैली आपको देंगे, आपके हो सकते हैं पाँच सात आठ पीस ज़्यादा चढ़ जाएंगे, ये आपको फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन सच्चाई ये है उसमें से हाफ पीस आपके फटेंगे। अगर एक किलो वाली में एक किलो सामान आपने डाला तो आधे पीस उसके फटेंगे। अब इसमें मैं आपको डाल के दिखा सकता हूँ, एक के जी वाली में आप डेढ़ के जी डाल लो, फटेगी नहीं, क्योंकि ये मजबूत काम है और ना ही इसमें शॉप वाले को लॉस होगा। अब ये चीज़ है, ये उस प्लास्टिक थैली का विकल्प है, ये उस प्लास्टिक थैली का विकल्प है, क्योंकि ऐसी तो आती थी हमारी प्लास्टिक थैली।
हम्म, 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 हम्म।
अब इसमें आप चाहे चीनी डालो, गुड़ डालो, शक्कर डालो, परचून का कोई आइटम डालो,
मतलब किराना स्टोर के लिए या थैली है।
किराने का सामान है, सब्जी है, फल फ्रूट है, हर चीज़ में जहां आप यूज कर रहे थे प्लास्टिक वहां इसको यूज कर सकते हो।
हम्म, हम्म।
कंफर्ट जोन में कोई आपको दिक्कत महसूस नहीं होगी। हाँ, हो सकता है ये आपकी जो थैली है ये हमें कुछ पैसे महंगी पड़ती है, एक दो पैसे के लिए इतनी बड़ी बीमारियों से तो हम नहीं जूझ सकते। आज प्लास्टिक का पता है, हम शाम को किसी बंदे से फ़ोन करके बात करके सोते हैं, सुबह पूछते हैं उसको हार्ट अटैक आ गया अचानक अचानक ऐसे।
बिल्कुल बिल्कुल।
आज एक गाय जा रही है, सुबह देखते हैं उसका पेट फूला पड़ा है, सौ सौ किलो प्लास्टिक उनके पेट से निकालते हैं। बरसात के टाइम में ये सारे जितने भी नाले वगैरह हैं इनको जाम कर देती है। ये हजारों साल प्लास्टिक गलती नहीं है, सबको पता है ये एक बहुत बड़ी बीमारी की वजह है, लेकिन इसको पाल रखा है किसके लिए? कुछ पैसों के लालच के लिए, कुछ पैसों का लालच है।
बिल्कुल बिल्कुल।
शॉप वाला देखेगा मेरा बीस तीस रुपए का नुकसान हो रहा है दिल्ली का, अरे एक बीस रुपए के नुकसान के लिए आपने कितनी बड़ी जिंदगियां दाव पे लगा रखी है। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसके बारे में बार बार, गहलोत साहब ने भी बोला इसके बारे में कि जी प्लास्टिक एक बीमारी है, इसको दूर करो।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब इसके विकल्प आ गए हैं, मैं खुद देख के आया हूँ जी, हर चीज़ के जो होटलों के अंदर हमें प्लास्टिक के अंदर खाना डाल के देते हैं उसका भी विकल्प है। जो मैं एक चीज़ और दिखाऊं आपको साथ में, ये एक इसकी मैन्युफैक्चरिंग है अपनी पेपर की, ये भी पैकेजिंग आइटम है, आप इसमें डाल के दे सकते हैं, आप इसमें डाल के दे सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा पे बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये विकल्प है हमारे पास, जैसा मार्केट यूज करना चाहेगा।
हम्म, हम्म।
आप कस्टमर को कन्विंस कीजिए कि जी हो सकता है एक रुपया आपको महंगा पड़ रहा होगा, वो एक रुपया आप कस्टमर से ले लीजिए, लेकिन उसको समझाइए कम से कम। हम समझाते हैं दुकान वालों को, शॉप वालों को कि भैया ये बीमारी है, इसको छोड़ो, ये बीमारी है प्लास्टिक, इसको छोड़ दो आप कैसे भी। लेकिन अब आप धीरे धीरे जैसे ये बैन हुआ है, अधिकारियों ने धरपकड़ की है, चिड़ावा, झुंझुनू, मंडावा, मुकंदगढ़, नवलगढ़, अपने यहाँ लोकल की बात नहीं है, झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट की बात नहीं है, पूरे हिंदुस्तान स्तर पे। कल मेरी पंजाब बात हुई, हिमाचल बात हुई, वहाँ पे भी बैन हो रहा है। तो सरकार ने सख्ती दिखाई है तो उसकी वजह है कि सरकार को भी डर है, अंदेशा है कि आने वाले समय में एक बहुत बड़े खतरे से हम बच सकते हैं।
बिल्कुल।
ये चीज़ें, ये हमारे पास विकल्प हैं। और ये सारी खुली किताब की तरह मैंने आपसे कोई बंदिश नहीं की, नहीं जी आप मत आओ, ऐसा मत करो, नहीं जी आपका हक बनता है, आप मीडिया वाले हैं, आइए देखिए, दिखाइए दर्शकों को, लोगों को भी पता लगे, अवेयरनेस हो।
बिल्कुल।
मेरे कुछ साथी थे, वो कह रहे थे कि जी इसका कोई विकल्प नहीं है, कोई दिल्ली, कोई हरियाणा, कोई कहीं, कोई कहीं, इधर उधर जा रहे थे। मैंने कहा जी नहीं, हमारे पास विकल्प है। और कुछ जो प्लास्टिक के सप्लायर थे, अब आप लोग वो कहेंगे जी हमारा तो रोजगार गया। अरे भैया कहाँ गया रोजगार, आओ ना आप, आओ, आप प्लास्टिक की थैली सप्लाई करते थे, आप इसको सप्लाई कर दो, आप इस कागज को सप्लाई कर दो। आज मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूंगा, अगर कोई भाई इस टाइम बेरोजगार बैठा है, मैं दावा करता हूं उसको 25 से तीस हजार रुपए का रोजगार देने का, लेकिन ईमानदारी से वो मेरे पास 7-8 घंटे काम करे और दो पैसे वो कमाएगा, अपना परिवार चलाएगा। मुझे जरूरत है, 50 लोग आ जाएं मेरे पास, मुझे जरूरत है इस टाइम पे।
बिल्कुल।
ये जो है ये स्टिचिंग बैग है, अब इसमें भी कुछ लोगों को रोजगार मिला है। इसमें हमने नए नए करते हुए 10 से 15 महिलाओं को रोजगार दे रखा है। वो इस बैग की होती है जी सिलाई, ये सिलाई के थ्रू बना हुआ बैग है, मैनुअल।
स्पेशल वालो है यो भाई, अच्छी तरीका सामान है वो आ जाए।
हाँ जी बिल्कुल।
हम्म, हम्म।
इसमें कई कई बार क्या शॉप वाले को 5-7 थैली एक साथ देने की आवश्यकता नहीं होती, वो चाहता है मेरी हाँ 5 साड़ी 10 साड़ी आपको इसमें डालनी है, 10-15 केजी वेट डालना है, आप इसमें आराम से डाल सकते और कस्टमर भी इसको कंफर्ट तरीके से ले जा सकता है।
बिल्कुल, मतलब पांच सूट डालना ही अपना तो सीधा डाल। बिल्कुल।
आप अपना प्रिंट करवाना चाहते हैं तो हो सकता है इस पर आसानी से प्रिंट हो सकता
और कलर भी आप बताऊं तो यो, अ, ब्राउन कलर, लाइट कलर, ब्लू, ऑरेंज, रेड, मतलब बहुत सारा मैरून कलर, बहुत सारा कलर आकर नहीं भाई। वाइट के अलावा भी आपा कोई और कैरी बैग और भी कोई कलर में लेना चाहा तो, तो वो भी ये उपलब्ध हो जाएगा। लास्ट में क्या कुछ बोलना चाहोगे सर ते?
है। मैं आपके सभी दर्शकों को तहे दिल से धन्यवाद दूंगा कि थोड़ा अवेयर हो जाएं। मैं अपना व्यापार कर रहा हूं जी, मैं तो 3-4 साल से कर रहा हूं, आज कोई मुझे नई खुशी नहीं है कि मेरा कोई नया काम हो रखा है। ठीक है, आप कहीं से भी लो जी, प्लास्टिक को आप कैसे भी, मेरी हाथ जोड़ के विनती है जी पूरे देशवासियों से, प्लास्टिक को आप कैसे भी मुक्ति पाएं, उसके विकल्प हैं, उन पे ध्यान दें जी। आप मेरे नॉन वोवन पे ध्यान नहीं देना चाहते, मत दीजिए, आप कागज पे ध्यान दीजिए। एक बायोडिग्रेडेबल और है, अगर किसी आपके दर्शक को ये लगता हो कि जी इसमें तरल पदार्थ हम नहीं डाल सकते, तो एक बायोडिग्रेडेबल थैली भी हमारे पास है अवेलेबल, हम वो आपको उपलब्ध करा देंगे।
हम्म, हम्म।
कहने का मतलब मेरा एक ही है, पैकेजिंग का अगर जो भी आइटम आपको चाहिए तो हमसे आप कांटेक्ट कर लें, हम आपको अवेलेबल करवा के देंगे।
काफी लोग देख रहे हैं तो सोचेगा कि इतना इंतजार को नहीं हो रहा। पहले थोड़ा सा एड्रेस पर तो बता दो मैंने जो थारी या फैक्ट्री चला है वो।
ये अपना झुंझुनू रिको में स्थित है फैक्ट्री। अगर यहाँ मेरे पास कोई आना चाहे तो हवाई पट्टी का चौक है, मेन पॉइंट मैं आपको बताऊं, हवाई पट्टी के चौक से वारिसपुरा रोड की ओर आप चलेंगे तकरीबन 700 से 800 मीटर, तो राइट साइड से कट आएगा, सामने मंदिर दिखाई देगा, मंदिर के नेक्स्ट आगे गली जो है उसी में मेरी फैक्ट्री है।
जो उसका जितना कपड़ा का कैरी बैग ही वही यूज में लो, प्लास्टिक बिल्कुल बैन है बा हो चुकी है और प्लास्टिक ने अपना काम में लेनो भी कोनी है। और एड्रेस पतो मैं सारो को बता दूंगी और इसके साथ साथ में वीडियो थे शेयर कर दियो, घबरान की थान बिल्कुल भी जरूरत कोनी है, सीधा कैरी बैग है थे लेस को वीडियो शेयर लाइक और मैंने कमेंट करके जरूर बताऊंगा। जय हिंद, जय राजस्थान।